एक बार फिर से इस मॉड्यूल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आइए अब हम अपने मॉड्यूल के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ई सी सी ई के परिचय के बारे में जान लेते हैं। ई सी सी ई का पूर्ण रूप है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा, जिसे बाल शिक्षा एवं देखभाल भी कहा जा सकता है। बाल शिक्षा का तात्पर्य विभिन्न खेल पद्धतियों के माध्यम से बच्चों का स्वाभाविक रूप से शैक्षिक विकास करने से है। बाल शिक्षा से जहां बच्चों का संज्ञानात्मक, व्यक्तिगत, सामाजिक, संवेगात्मक, शारीरिक, भाषाई एवं सृजनात्मक विकास होगा, वहीं दूसरी ओर देखभाल का तात्पर्य बच्चों के उचित पोषण से है। कहा जाता है कि बच्चों के जीवन का नक्शा पाँच साल तक बन जाता है, वह उसी नक्शे के आधार पर जीवन में आगे बढ़ता है। ठीक उसी प्रकार जैसे मकान बनाने के लिए नींव बनाई जाती है, नींव अच्छी होगी तो मकान मजबूत बनेगा। उसी प्रकार बच्चे के जीवन को अच्छा बनाना है तो उसके प्रारंभिक पाँच वर्षों में उसे सीखने के समुचित अवसर प्राप्त कराए जाने चाहिए। ई सी सी ई शिक्षा सिद्धांत की एक शाखा है जो बच्चे के जन्म से आठ वर्ष की आयु तक तथा कक्षा पाँच तक के बच्चों के शिक्षण से संबंधित है। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत भी बच्चे के विकास की चार अवस्थाओं को दर्शाता है, जिसमें बच्चे की संवेदगलिक अवस्था जन्म से दो वर्ष के अंतर्गत होती है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष के अंतर्गत होती है, प्रत्यक्ष संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष के अंतर्गत होती है और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह वर्ष और उसके बाद होती है। बच्चे के मस्तिष्क का विकास उसके जन्म से ही होना शुरू हो जाता है, जिससे वह अनेक गतिविधियां सीखता है और उन्हें भूलता भी रहता है। बच्चे को दी गई कोई भी सूचना उसके मस्तिष्क में एक प्रक्रिया से होकर गुजरती है, जिसमें कोई भी सूचना संवेदी स्मृति से होते हुए लघु अवधि स्मृति और लघु अवधि स्मृति से होते हुए दीर्घकालीन स्मृति तक पहुंचती है। प्रारंभिक वर्षों में सीखने के दौरान बच्चे में अनेक कौशल का विकास भी होता है, जैसे जिज्ञासा को जगाना, तार्किक सोच की समस्या का समाधान, कला शिल्प कला एवं संगीत, प्रकृति के साथ संबंध, रंग, आकृति, अक्षर एवं संख्याएं, टीम वर्क और सहयोग, खेल तथा खोज आधारित शिक्षण, आचार विचार, स्वयं की पहचान, शिष्टाचार, व्यवहार और भावनात्मक विकास। आइए जानते हैं ई.सी.सी.ई में शिक्षा के वर्गीकरण के बारे में। तो ई.सी.सी.ई में शिक्षा को अनेक भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिससे बच्चे का चहुर्मुखी विकास होता है, जैसे लचीली शिक्षा, बहुआयामी शिक्षा, बहुस्तरीय शिक्षा, खेल आधारित शिक्षा, गतिविधि आधारित शिक्षा और खोज आधारित शिक्षा। तो चलिए अब हम ई.सी.सी.ई के उद्देश्यों के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। एनसीईआरटी द्वारा आठ वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों के लिए दो भागों में प्रारंभिक बाल्यावस्था की शिक्षा के लिए एक उत्कृष्ट पाठ्यक्रम और शैक्षणिक ढांचा NCPF ECE विकसित किया जाएगा, जिसमें पहला फ्रेमवर्क होगा शून्य से तीन वर्ष के बच्चों के लिए और दूसरा फ्रेमवर्क होगा तीन से आठ वर्ष के बच्चों के लिए। अनुसंधान और सर्वोत्तम अभ्यास के अंतर्गत NCPF ECE को नवीनतम अभ्यास के साथ तथा अंतर्राष्ट्रीय सर्वोत्तम अभ्यास के साथ श्रेणीबद्ध किया जाएगा। बहुआयामी फ्रेमवर्क के अंतर्गत अक्षर, संख्या, गिनती, रंग, आकार, इंडोर और आउटडोर खेल, पहेलियाँ और तार्किक सोच, समस्या समाधान, ड्राइंग, पेंटिंग और अन्य दृश्य कला, शिल्प, नाटक, कठपुतली, संगीत तथा आंदोलन को शामिल किया गया है। विद्यालय की तैयारी के मॉड्यूल के अंतर्गत कक्षा एक के सभी विद्यार्थियों के लिए एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया जाने वाला तीन महीने के लिए प्ले स्कूल पर आधारित एक प्रिपरेशन मॉड्यूल। उन प्रथाओं को जो भारत में कई शताब्दियों से बाल्यावस्थाओं की शिक्षा के विकास के लिए समृद्ध हैं और वे स्थानीय परंपराओं में विकसित हुई हैं, जिनमें कला, कहानियाँ, कविता, खेल, गीत और बहुत कुछ शामिल हैं, इन सभी को मुख्य रूप से शामिल किया जाना भी मुख्य उद्देश्य होगा। बच्चों का शारीरिक भौतिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, समाज संवेगात्मक नैतिक विकास, सांस्कृतिक विकास, संवाद के लिए प्रारंभिक भाषा, साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान के विकास में अधिकतम परिणामों को प्राप्त करना भी मुख्य उद्देश्य है, जिसे समग्र विकास के अंतर्गत शामिल किया गया है। समग्र विकास बच्चों की अनेक गतिविधियों को सम्मिलित करता है, जैसे खेलने और खिलाने की दिनचर्या को प्रोत्साहित करता है, परियोजना आधारित है और वास्तविक दुनिया से जुड़े हैं, सहयोग और व्यवहारिक अनुभव शामिल है, विषयों के मामले में एकीकृत है, विद्यालयों को परियोजना आरंभ करने, योजना बनाने और प्रबंधित करने की अनुमति देता है, शिक्षार्थियों को विभिन्न संस्कृतियों से परिचित कराया जाता है। समस्या समाधान और आलोचनात्मक सोच को बढ़ाता है। स्वास्थ्य और कल्याण को लागू करके बढ़ावा देता है। ई में आदर्श रूप से लचीली, बहुआयामी, बहुस्तरीय, खेल आधारित, गतिविधि आधारित और पूछताछ आधारित शिक्षा शामिल है। ई का समग्र उद्देश्य शारीरिक और मोटर विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक, भावनात्मक, नैतिक विकास, सांस्कृतिक या कलात्मक विकास, संचार के विकास, प्रारंभिक भाषा, साक्षरता और संख्यात्मकता के क्षेत्र में बेहतर परिणाम प्राप्त करना है। ई तक सार्वभौमिक पहुंच भी इसका मुख्य उद्देश्य है, जिसके अंतर्गत तीन से छः वर्ष के बच्चे के लिए उच्च गुणवत्ता ई का बाल वाटिका या प्री स्कूल या आंगनवाड़ी में निशुल्क सुरक्षित पहुंचना। दो भागों में विभाजित तीन से आठ वर्ष के समूह के लिए ई में तीन से छः वर्ष और प्राथमिक विद्यालय में कक्षा एक और दो में तीन से आठ वर्ष के समूह के लिए लचीली बहुस्तरीय खेल आधारित गतिविधि आधारित और पूछताछ आधारित अधिगम। पाँच वर्ष से छोटा प्रत्येक बच्चा प्रारंभिक कक्षा और बाल वाटिका में अवश्य जाएगा। आइए अब हम आंगनबाड़ियों और प्री स्कूल के ई में होने वाले सम्मिलन के विषय में जान लेते हैं। विस्तृत और सशक्त ई संस्थानों द्वारा ई प्रणाली को इन संस्थाओं के माध्यम से लागू किया जाएगा। पहला है विस्तृत और सशक्त रूप से चल रहे आंगनवाड़ियों के माध्यम से। दूसरा, प्राथमिक विद्यालयों के साथ सशक्त आंगनवाड़ियों के माध्यम से। तीसरा, पाँच से छः वर्ष पूरे कर चुके पूर्व प्राथमिक विद्यालयों के माध्यम से। और चौथा, अकेले चल रहे प्री स्कूल के माध्यम से, जिसके लिए आंगनवाड़ी केंद्रों को सशक्त बनाया जाना बहुत आवश्यक होगा। तो चलिए जानते हैं आंगनवाड़ी केंद्रों के सशक्तिकरण के बारे में। प्रत्येक आंगनवाड़ी में समृद्ध शिक्षा के वातावरण के साथ अच्छी तरह से डिज़ाइन किया हुआ हवादार, बाल सुलभ और निर्मित भवन होगा। ई की सार्वभौमिक पहुंच के लिए आंगनवाड़ी केंद्रों को उच्चतर गुणवत्ता के बुनियादी ढांचे, खेलने के उपकरण और पूर्ण रूप से प्रशिक्षित आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों या शिक्षकों के साथ सशक्त बनाया जाएगा। आंगनवाड़ी केंद्रों के सशक्तिकरण के लिए कार्यकर्त्रियों या शिक्षकों के प्रशिक्षण की भी आवश्यकता होगी। चलिए जानते हैं इनके प्रशिक्षण के विषय में।
टेन प्लस टू और उससे अधिक योग्यता वाले आंगनवाड़ी शिक्षक को ई में छः महीने का प्रमाण पत्र कार्यक्रम कराया जाएगा और कम योग्यता रखने वालों को एक वर्ष का डिप्लोमा कार्यक्रम कराया जाएगा। यह प्रशिक्षण डिजिटल या दूरस्थ माध्यम से डीटीएच चैनलों के साथ स्मार्टफोन के माध्यम से भी चलाया जा सकता है, जिससे शिक्षकों को अपने वर्तमान कार्य में कम से कम व्यवधान के साथ ई योग्यता प्राप्त करने में आसानी रहेगी। आइए जानते हैं ई का आदिवासी बहुल क्षेत्रों में होने वाले विस्तार के बारे में। ई को चरणबद्ध तरीके से आदिवासी बहुल क्षेत्रों की आश्रमशालाओं में शुरू किया जाएगा। ये आश्रमशालाओं में ई को एकीकृत करने और इसे लागू करने की प्रक्रिया अन्य संस्थानों की तरह ही होगी। ई पाठ्यक्रम और शिक्षण विधि के विस्तार के उत्तरदायित्व के बारे में भी जान लेते हैं। ई पाठ्यक्रम और शिक्षण विधि की जिम्मेदारी मानव संसाधन विकास मंत्रालय की होगी, ताकि प्राथमिक विद्यालय के माध्यम से पूर्व प्राथमिक विद्यालय तथा इसकी निरंतरता सुनिश्चित की जा सके और शिक्षा के मूलभूत पहलुओं पर ध्यान केंद्रित किया जा सके। ई पाठ्यक्रम का आयोजन और क्रियान्वयन मानव संसाधन विकास मंत्रालय, महिला और बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और जनजातीय कार्य मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा। तो आज हमने मॉड्यूल दो के अंतर्गत NEP के अंतर्गत ई का परिचय, ई में शिक्षा का वर्गीकरण, ई के उद्देश्य, आंगनबाड़ियों का ई में सम्मिलन, आंगनबाड़ी केंद्रों का सशक्तिकरण, आंगनबाड़ी शिक्षकों का प्रशिक्षण से जुड़ी जानकारी प्राप्त की है। अंत में मैं आपको मॉड्यूल दो को सफलतापूर्वक पूरा करने की बधाई और साथ ही साथ हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद देती हूँ। आशा करती हूँ आज आपके द्वारा प्राप्त की गई जानकारी आपके लिए बहुत लाभप्रद होगी। NEP की ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए नमस्कार।